ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको हर रोज बोलने के श्री प्रभु रामचंद्र के तीन शब्दों के छह महाशक्तिशाली मंत्रों की जानकारी देने जा रही हूँ। इस साल अयोध्या नगरी में महादीपोत्सव मनाया जा रहा है। हर राम भक्त का सपना पूरा हो रहा है, क्योंकि जल्द ही अयोध्या नगरी में भव्य श्री राम मंदिर बन रहा है। इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपको राम रहस्य उपनिषद में वर्णित छह अत्यंत शक्तिशाली तीन शब्दों के मंत्रों की जानकारी देने जा रही हूँ। इन छह मंत्रों में से आप किसी भी एक मंत्र को चुनकर उसका जाप कर सकते हो। इस मंत्र का जाप करके आपका कल्याण ही कल्याण होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। इन छह मंत्रों में से राम भक्त किसी भी एक मंत्र को चुनकर उसका रोज सवेरे या रात को सोने से पहले पाँच से दस मिनट तक वाचिक या मानसिक जाप कर सकता है, या अपनी मर्जी के मुताबिक दिन भर में उठते बैठते सोते जागते काम करते वक्त जितना चाहे उतना जाप कर सकता है। इसके लिए कोई भी विशिष्ट पूजा विधि, दिशा, आसन, माला इत्यादि का किसी भी प्रकार का बंधन नहीं है। मंत्र बोलने से किसी भी चीज़ की कमी नहीं होगी और सुख शांति समृद्धि का आकर्षण होकर शत्रुओं का या बाधाओं का नाश होगा। पहले तीन मंत्र श्री राम प्रभु पर ध्यान लगाने के लिए और उनकी निस्वार्थ भक्ति करने के लिए अत्यंत लाभदायक है। चौथे मंत्र में क्लीम इस बीज अक्षर का समावेश है, इसलिए सुख समृद्धि पाने के अलावा इस मंत्र से आकर्षण शक्ति बढ़कर शत्रुओं का नाश होगा।
पांचवें बीज मंत्र में ह्रीम इस मंत्र का समावेश है, इसलिए सुख समृद्धि और धन प्राप्ति का प्रचंड आकर्षण होगा। छठे मंत्र में एम इस बीज अक्षर का समावेश है, इसलिए विद्या और ज्ञान की प्राप्ति के लिए इसका विशेष लाभ होगा। अब मैं आपको छह मंत्र बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। पहला मंत्र इस प्रकार से है। ओम रामाय नमः। ओम रामाय नमः। दूसरा मंत्र श्री रामाय नमः। श्री रामाय नमः। तीसरा मंत्र राम रामाय नमः। राम रामाय नमः। चौथा मंत्र क्लीं रामाय नमः। क्लीं रामाय नमः। पांचवा मंत्र ह्रीं रामाय नमः। ह्रीं रामाय नमः। छठा मंत्र ऐं रामाय नमः। ऐं रामाय नमः। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया होगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।